अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। EVS की ऑनलाइन क्लास में आप सभी बच्चों का welcome है। सभी बच्चे अपनी EVS की बुक में पेज नंबर 45 ओपन कर लीजिए। लास्ट क्लास में हमने EVS का न्यू चैप्टर स्टार्ट किया था, चैप्टर नंबर नाइन, उसको कंटिन्यू करेंगे। पेज नंबर 45 पर यहाँ से आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। Look at the two pictures carefully, how are these two water bodies different, give explanations. आपको इन दोनों पिक्चर्स को बहुत ही ध्यान से देखना है और आपको इन दोनों पिक्चर्स के बीच में डिफरेंस बताना है कि क्या डिफरेंस है, है ना। दोनों अलग दिख रही है ना, और ये क्यों अलग दिख रही है, इनमें क्या अलग दिख रहा है आपको वो भी बताना है, है ना। इनके डिफरेंस भी बताने हैं और एक्सप्लेन करना है आपको। अगर आप ये वाली पिक्चर देखेंगे तो ये कैसे पानी की पिक्चर आपको दिख रही है, फ्रेश वाटर की। कैसा पानी है ये, फ्रेश वाटर। और अगर आप इस पिक्चर को देखेंगे तो ये कैसा पानी दिख रहा है आपको, पॉल्यूटेड वाटर, है ना। ये प्रदूषित है पानी क्योंकि इसमें फूल डले हुए हैं, पत्ते हैं और मालाएं हैं, दिया है। और इसमें अगर आप देखेंगे तो ये आ, और इस पानी में अगर आप देखेंगे तो ये मक्खियाँ भी उड़ रही हैं, है ना। यहाँ पर मक्खियाँ मच्छर भी हैं। तो ये है फ्रेश वाटर बॉडीज़, है ना। और ये राइट वाला है पॉल्यूटेड वाटर, है ना। तो फ्रेश वाटर यानी सेफ एंड पोर्टेबल। ये वाला पानी कैसा है, सेफ है, सुरक्षित है और पोर्टेबल है। और सेकंड वाला है not safe for drinking. ये वाला पानी पीने के लिए बिल्कुल भी सेफ नहीं है, है ना, कैसे भी सेफ नहीं है। सेकंड है not harmful. ये वाला पानी ज़्यादा हार्मफुल नहीं है हमारे लिए, है ना, हमें ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाएगा। लेकिन ये वाला पानी हार्मफुल है, ये हमें नुकसान पहुंचाएगा अगर हमने गलती से भी पी लिया तो। तो ये है इनके डिफरेंस। अब पढ़ेंगे नेक्स्ट पेज पर। अब नेक्स्ट पेज पर है फोर्टी सिक्स पर rain water harvesting. Rain water harvesting के बारे में जानेंगे कि रेन वाटर हार्वेस्टिंग क्या होती है। The main source of water is rain water. जैसे कि हमें पता है कि पानी का सबसे मेन सोर्स क्या है अर्थ पर, रेन वाटर है, यानी बारिश का पानी। It can be conserved by the process of rain water harvesting. और हम इस पानी को कंजर्व कर सकते हैं किसके ज़रिए से, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के ज़रिए से। आ, मैंने आपको बताया था कि जो बारिश का जो पानी होता है, जो रेन वाटर होता है, वो फ्रेश वाटर होता है, है ना, अच्छा पानी होता है, वो साफ़ पानी होता है, तो इसलिए उसको कंजर्व किया जाता है। और किसके ज़रिए से कंजर्व किया जाता है, रेन वाटर हार्वेस्टिंग के ज़रिए से उसको कंजर्व किया जाता है, है ना। The rain water is collected in tanks and passed through filters to remove impurities. Rain water को, जो बारिश का पानी होता है, इसको कलेक्ट किया जाता है, यानी उसको इकट्ठा किया जाता है। अगर आप इस डायग्राम में देखेंगे यहाँ तो उसको इकट्ठा किया जाता है। उसके बाद जब वो बहुत सारा इकट्ठा हो जाता है फिर उसे फ़िल्टर किया जाता है, ताकि अगर उसके अंदर कोई भी इम्प्योरिटीज़ है या कोई भी मिट्टी या जर्म्स वगैरह आ गए हैं तो उसको फ़िल्टर किया जाता है, उनसे अलग किया जाता है, है ना।
और उसको पीने लायक बनाया जाता है, फिर उसको घरों तक पहुंचाया जाता है। Then it is stored and use for laundry and other activities और उसको स्टोर करके उसका इस्तेमाल किया जाता है लॉन्ड्री के लिए और दूसरी एक्टिविटीज़ के लिए भी उसको इस्तेमाल किया जाता है। Harvesting rain water recharges ground water और फिर ये जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग जो की है, यानी पानी को जो कलेक्ट किया है, उसको प्यूरिफाई किया है है ना? फिर उसको वापस से ग्राउंड वाटर यानी कि उसको अंडरग्राउंड उसको ज़मीन के अंदर पहुंचाया जाता है ताकि उसको घरों में आसानी से सप्लाई किया जा सके, हैं? और अंडरग्राउंड वाटर को पाइपलाइन के थ्रू भी आ, घरों तक सप्लाई किया जाता है ना। This technique helps to reduce water scarcity और इस टेक्निक के ज़रिए से ये जो रेन वाटर हार्वेस्टिंग है, जो पानी की जो कमी है उसको घटाया जा सकता है, कम किया जा सकता है। बिल्कुल ख़त्म नहीं हो जाएगी लेकिन कम किया जा सकता है। नेक्स्ट है क्लीन ड्रिंकिंग वाटर, स्वच्छ पीने का पानी, है ना। Adopt these simple steps to make sure that the water we drink is clean. ये नीचे दो स्टेप्स दिए गए हैं, अगर हम इन स्टेप्स को यूज़ करें तो हमारा जो जो पानी हम पीते हैं वो स्वच्छ रहेगा, है ना। Always keep the drinking water covered. जो भी पीने का पानी है हमें हमेशा उसको कवर्ड रखना चाहिए, यानी ढक कर रखना चाहिए, खुला नहीं छोड़ना चाहिए। नेक्स्ट है do not let your fingers touch the water kept for drinking. और जहाँ जिस भी बर्तन में, जिस भी चीज़ में पानी है, हमें ध्यान रखना चाहिए कि पानी लेते टाइम या उसमें पानी भरते टाइम हमारी जो फिंगर्स हैं वो उससे टच ना हो जाएं पानी से, है ना, उसके अंदर डूब ना जाएं या टच ना हो जाएं। Always use a long handled vessel to take out water. हमेशा और हमें हमेशा लॉन्ग हैंडल्ड वेसल का इस्तेमाल करना चाहिए पानी के लिए, यानी ऐसे बर्तन जिनमें जो टंकी वगैरह लगी हुई है वो, अगर आप अब देखेंगे तो मटके में भी टेप लगी हुई होती है ना, टोंटी लगी हुई होती है, और वाटर कूलर में भी टोटी होती है, हर चीज़ में टोटी होती है, है ना। लेकिन यहाँ पर लॉन्ग हैंडल्ड वेसल है। पहले के टाइम में टोटी नहीं होती थी तो लंबी लंबी डंडी वाले चम्मच, वो कुछ गिलास वगैरह होते थे, तो उनको डाल के निकाला जाता था, जिससे पानी जो है वो गंदा ना हो या हमारे हाथ उसमें डूब ना जाएं। पल्ली पल्ली कहा जाता था, पल्ली कहते थे उसे, मटकों में डाल देते थे या बड़े बर्तन में, भगोनों में जिसमें भी पानी होता था तो उनमें डाल देते थे वो, ताकि हमारे हाथ जो हैं वो पानी में ना डूब जाएं और हम इजीली पानी को निकाल सकें उस बर्तन में से। अब नेक्स्ट है write two more simple steps. आपको दो स्टेप्स खुद लिखने हैं जिससे पानी जो है वो कैसा हो, कैसा रहे, क्लीन रहे, जो ड्रिंकिंग वाटर है जो हम पीते हैं। तो फर्स्ट है store drinking water in the clean vessel. हमें क्या करना चाहिए, जो भी पीने का पानी है उसको साफ़ सुथरे बर्तन में स्टोर करके रखना चाहिए, है ना। जिस बर्तन में हम रख रहे हैं हमें देखना चाहिए कि वो बर्तन साफ़ सुथरा हो। नेक्स्ट है बॉयल और filter drinking water before use. या तो पानी को बॉईल करके पिएं या फिर पानी को फिल्टर करके पिएं। तो इन बातों का आपको ध्यान रखना है। उम्मीद है आपको चैप्टर समझ आया होगा अच्छे से। चलिए नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, बुक वर्क करेंगे। थैंक यू वेरी मच। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।